नमस्कार दोस्तों, नेशनल हेल्थ अथॉरिटी की तरफ से आभा कार्ड बनाया जा रहा है और इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से आभा कार्ड को कैसे बना सकते हैं। तो दोस्तों, पहले भी आभा कार्ड बन रहा था, दो साल पहले मैंने आभा कार्ड बहुत सारे बनाए थे, लेकिन उस समय बहुत सारा टिपिकल प्रोसीजर था जिसकी वजह से बहुत सारे लोग नहीं बना पाए थे। लेकिन अब जो है इसमें प्रोसीजर बहुत ही आसान कर दिया गया है, तो उन सब प्रोसीजर को हम यहाँ पर समझेंगे और आप अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से भी इसको बना सकते हैं। तो दोस्त, इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप आभा कार्ड को कैसे बनाएंगे, साथ ही में अगर आपने अपने पहले से ही आभा कार्ड बनवा रखा है तो उस आभा कार्ड में आप करेक्शन कैसे करेंगे। जैसे कि आपका फ़ोटो पुराना हो चुका है, आपको नया फ़ोटो लगाना है तो नया फ़ोटो आप कैसे लगा सकते हैं, साथ ही में ईमेल आईडी को कैसे चेंज कर सकते हैं और मोबाइल नंबर को भी कैसे चेंज कर सकते हैं। जैसे इन सब बातों पर हम यहाँ पर डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्त, अगर आप नए हैं, वीडियो को फर्स्ट टाइम वॉच कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस करके रखिए और वीडियो पसंद आता है तो अपने अन्य दोस्तों तक भी शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो दोस्तों, आभा कार्ड बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन के गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है या फिर कोई सा भी ब्राउज़र आप ओपन कर लीजिए। अब यहाँ पर आपको सर्च बॉक्स में आ जाना है, यहाँ पर आपको सिर्फ टाइप कर देना है आभा। ठीक है, आपको आभा कार्ड बनाना है तो सिर्फ आपको आभा ही टाइप करना है और आभा जैसे ही आप टाइप करते हैं तो आपके सामने इसकी पहली वेबसाइट ओपन होकर आ जाती है। जैसे कि यहाँ पर लिखा है आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन, तो इस योजना के तहत ये कार्ड बनाया जा रहा है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड्स, जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके सामने फिर से कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देने लगता है। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं दे दूँगा, तो वहाँ पर जस्ट क्लिक करके आप यहाँ पर पहुँच जाएंगे। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्रिएट आभा नंबर, तो यहाँ पर क्रिएट करने के लिए आपको इस पर क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको यूज़ करना है आधार कार्ड। अगर आधार कार्ड नहीं है तो डीएल के माध्यम से आप यहाँ पर जनरेट कर सकते हैं आभा नंबर। तो हम यहाँ पर आधार के माध्यम से यहाँ पर जनरेट करेंगे, तो आधार पे आपको टिक करना है। Then उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा पेज आता है, यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर इंटर कर देना है। तो चलिए फ्रेंड्स, आधार नंबर इंटर कर देते हैं क्योंकि आधार के माध्यम से ये वेरीफाई करने वाला है। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पर आधार नंबर इंटर कर दिया है। Then आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर I agree वाले पर क्लिक करना है और साथ ही में जो कैप्चा दिया है उसको आपको यहाँ पर सबमिट कर देना है। तो कैप्चा फिल करने के बाद आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करते हो तो आपके सामने एक ओटीपी आएगा, तो उस ओटीपी को आपको यहाँ पर इंटर कर देना है। तो दोस्तों, यहाँ पर मैंने ओटीपी सबमिट कर दिया। Then आपको नेक्स्ट बटन पर फिर से क्लिक कर देना है। अब जैसे यहाँ पर आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करते हो तो आपका जो आभा कार्ड है वो यहाँ पर कम्प्लीटली यहाँ पर शो होने लगता है, यानी कि आपका आभा कार्ड जो है बनके तैयार हो गया। यहाँ पर आभा संख्या भी आप देख सकते हैं, आभा पता भी देख सकते हैं। तो इसमें परिवर्तन भी आप कर सकते हैं, कैसे करेंगे यहाँ पर। तो चलिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि इसको डाउनलोड कैसे करेंगे। तो यहाँ पर ऊपर बटन लिख रहा होगा डाउनलोड आभा कार्ड, या फिर आपको प्रिंट आउट करना है तो प्रिंट वाले बटन पर आप क्लिक करके प्रिंट निकाल सकते हैं। तो चलिए हम डाउनलोड बटन पर क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेते हैं सबसे पहले। अब जैसे आप डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा पेज आएगा, आपको डाउनलोड कर लेना है सिंपली। अब चलिए हम डाउनलोड करके इसे ओपन करते हैं।
तो डाउनलोड करने के बाद आप ओपन करेंगे तो कुछ इस प्रकार का आभा कार्ड आपका शो होने लगता है। इसके पीछे आईडी है और यहाँ पर कुछ डिटेल लिखी हुई है, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार का आभा कार्ड मिलेगा। लेकिन यहाँ पर काफ़ी सारे दिक्कत आपको हो सकती है, जैसे कि आपको फ़ोटो में परिवर्तन करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इसमें करेक्शन कैसे करना है उस पर बात करते हैं। तो यहाँ पर लेफ्ट साइड में आप देखेंगे एक एडिट डिटेल का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड्स जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको लिखा है कि चूज़ फाइल, ठीक है। अब यहाँ पर चूज़ फाइल करके आप फ़ोटो में करेक्शन कर सकते हैं, नाम में करेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। जो भी नाम आपको यहाँ पे सबमिट करना है रखना है। डेट ऑफ बर्थ में आप करेक्शन नहीं कर पाएंगे, मोबाइल नंबर आप नहीं चेंज कर पाएंगे और ईमेल आईडी को चेंज कर पाएंगे, ठीक है। एड्रेस नहीं कर पाएंगे, यानी कि आधार कार्ड का जो डिटेल है उसमें से कुछ डिटेल आप नहीं बदल पाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम फ़ोटो को चेंज करके सिखाते हैं आपको कि कैसे आप फ़ोटो चेंज करेंगे। तो चूज़ फाइल पर आपको क्लिक कर देना है, यानी कि यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फ़ोटो मैंने सेलेक्ट कर लिया है। देन उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पर नीचे आपको यहाँ पर आप बटन मिलेगा सबमिट का, तो यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं। और भी परिवर्तन करना है तो यहाँ पर आप अपडेट मोबाइल नंबर पर जाके इसको अपडेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मुझे बस अपने फ़ोटो में ही करेक्शन करना था। देन उसके बाद आपको यहाँ नेक्स्ट बटन पे आना है। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते ही आपका जो फ़ोटो है वो चेंज हो जाएगा कम्प्लीटली। अब यहाँ पर आपका नया आभा कार्ड चेंज हो चुका है और उसमें फ़ोटो भी बदल चुका है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स कि फ़ोटो अच्छे से यहाँ पर चेंज कर दिया गया है और इस तरह से आप अपने आभा कार्ड में परिवर्तन कर सकते हैं। तो दोस्त उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा, जानकारी भी अच्छी लगी होगी। जानकारी पसंद आई है तो इस वीडियो को अपने अन्य दोस्तों में भी शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो फ्रॉड करके भी आपसे पैसा वसूल रहे हैं। तो इससे आप बच सकते हैं। कैसे बचेंगे? आप अपने द्वारा इस वीडियो के माध्यम से भी कार्ड को जनरेट कर सकते हैं। फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thanks for watching.